छत्तीसगढ़ में अगले साल विधानसभा का चुनाव होना है। इसी बीच सरकार ने 2023 के बजट पर मंथन शुरू कर दिया है। सभी विभागों ने बजट प्रस्ताव मंगा लिए हैं। बताया जा रहा है कि अगले साल मुख्यमंत्री जो बजट पेश करेंगे वह आकार में छत्तीसगढ़ के इतिहास का सबसे बड़ा बजट होगा। इसके लिए विभागों ने जनता से जुड़े कई योजनाओं पर फोकस रखा है ताकि सरकार के कामकाज का असर भी दिखे। वहीं शुक्रवार को विभागाध्यक्षों ने अपने अपने विभागों के बजट प्रस्तावों पर अधिकारियों से चर्चा की। विशेष रूप से नए खर्चों के प्रस्तावों की बारीकी से जांच की जा रही है। बजट शेड्यूल के अनुसार वित्त विभाग को सरकारी विभागों के साथ ही विधानसभा सचिवालय में भी अपने बजट प्रस्ताव जमा करना होगा, जिसमें विधायकों के वेतन भत्ते व स्थापना व्यय शामिल किए गए हैं। वहीं इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए रायपुर से हमारे संवाददाता अखिलेश तिवारी जुड़ गए हैं। अखिलेश, लगातार सीएम भूपेश बघेल जनता से वादे कर रहे हैं, जनता से मुलाकात कर रहे हैं, भेंट मुलाकात उनका कार्यक्रम लगातार जारी है और 2023 में विधानसभा चुनाव है, उसे लेकर अब जो अगले साल बजट भी पेश होगा वो भी सबसे बड़ा बजट होगा। कैसे देख रही है छत्तीसगढ़ की जनता? अखिलेश।
देखिए, छत्तीसगढ़ में बजट को लेकर के खासा तैयारी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज जो बयान दिया है उससे स्पष्ट नजर आ रहा है। और 2023 में चुनाव है, निश्चित तौर पे एक बड़ी घोषणा भी होगी और अब तक के सबसे बड़ा बजट माना जा रहा है 2023 के बजट को। लगभग इस बजट के अनुरूप में ही सभी जो योजना है और सभी जो योजना है इसके साथ साथ जितने भी जो विभाग हैं उनके मंत्री और सचिव, उप सचिव, संचालक, तमाम तरह के जितने भी हैं वो अपनी बजट की रूपरेखा लेकर के तैयार मुख्यमंत्री के साथ में पहुंचने वाले हैं और निश्चित तौर पे इसकी घोषणा भी कर दी गई है। एक बात तो निश्चित तौर पे स्पष्ट है कि 2023 के जो चुनाव है और जो बजट प्रस्तुत होने में है, इसमें सबसे ज्यादा जो बजट की जो कार्य है और खास तौर से छत्तीसगढ़ का जो इस बार में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का कहना है कि छत्तीसगढ़ के इतिहास में सबसे बड़े बजट होने वाला है। तो निश्चित तौर पे किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, खास तौर से यहाँ के जो आम जन है उनके हित के लिए योजना पर किस आधार पर ये घोषणा की जानी है, ये देखने वाली बात रहेगी। इसके अलावा नई योजना किस तरीके से लेकर के आ रहे हैं और यो, योजना में लोगों को लाभ देने के लिए क्या किस तरीके से रणनीति अपनाई जा रही है, ये देखने वाली बात रहेगी। इसके अलावा एक बात खास नजर आता है, जो किसान है, किसान वर्गों के लिए खास तौर से मुख्यमंत्री का अलग से झुकाव रहता है, जिसमें किसानों के लिए चाहे राजीव गांधी न्याय योजना की बात की जाए या मजदूर किसान योजना की बात की जाए या किसानों के लिए मंडी से लेकर के तमाम उनके बुआई और उनके यंत्र की जो खरीदी है उसको लेकर के योजना की बात की जाए, ऐसे में छत्तीसगढ़ सरकार ने सबसे ज्यादा बजट भी रखा था और इस बार भी यही योजना है कि किसानों को किस तरीके से आर्थिक लाभ दिया जा सके, क्योंकि किसानों के ऊपर फोकस करना और जो मजदूर है खासतौर से यहाँ के रहवासी, उनको फोकस करके चलना और इसके अलावा उनके जो जेब में है पैसे डालने की जो कोशिश है वो लगातार मुख्यमंत्री के रहती है। और मुख्यमंत्री का यही मंशा है कि अगर किसानों के जेब में पैसा होगा तभी व्यापार वर्ग भी खुश रह पाएंगे। तो निश्चित तौर पे ये जो बजट होने वाला है और खासतौर से छत्तीसगढ़ की जो बजट है उसको लेकर के खासा उत्साहित है। और इस बार देखने वाली बात रहेगी कि क्या मुख्यमंत्री किसान वर्ग को, चाहे आम जन को या फिर व्यापारी वर्ग को किस तरीके से लाभ दे पाते हैं। जी रवि।
अखिलेश, लेकिन सवाल यही है कि छत्तीसगढ़ का 2023 में विधानसभा चुनाव है, उसे लेकर बीजेपी भी एक्शन मोड में है। बीजेपी भी सरकार को घेरने की कोशिश कर रही है और सदन में भी और सदन के बाहर भी। लेकिन छत्तीसगढ़ की जो मूलभूत सुविधाएं हैं, जो दिक्कतें हैं आदिवासी समाज की, वहां के शिक्षा वर्ग की, अगर वहां के युवा की बात करें जहां रोजगार की कमी है, देश में ही रोजगार की कमी है, छत्तीसगढ़ में आपको क्या लगता है कि विधानसभा चुनाव में अहम मुद्दा क्या रहने वाला है?
देखिए, भाजपा की अगर बात की जाए तो हर एक मुद्दे में, चाहे सड़क की बात किया जाए, रोजगार की बात किया जाए, शिक्षा की बात किया जाए, स्वास्थ्य की बात किया जाए या फिर आरक्षण को लेकर के जिस तरीके से आदिवासियों की जो नाराजगी है, क्योंकि 32% जो आरक्षण मिल रहा था 20% पे आकर के अटक गई, इन तमाम मुद्दा को लेकर के निश्चित तौर पे भाजपा पहुंच रही है।
अखिलेश।
लेकिन एक बात खासा तौर पे देखा जा रहा है कि जो किसान वर्ग है और खास तौर से जो कर्मचारी वर्ग है उनको कितना खुश करके जो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल है वो रखे हुए हैं, ये देखने वाली बात है। क्योंकि खासा प्रभाव इन्हीं से पड़ता है, क्योंकि पुरानी पेंशन योजना को लागू कर दिया गया है, किसान वर्ग को हमेशा खुश करके रखे हुए हैं। चाहे धान खरीदी को लेकर के बात किया जाए, पच्चीस सौ रुपए कुंटल के हिसाब से जो धान खरीदी है, अब की बार हो सकता है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और सत्ता में कायम रहने के लिए निश्चित तौर पे अट्ठाईस सौ रुपए कुंटल में धान खरीदी करते, तो निश्चित तौर पे ऐसी भी योजना है। लेकिन अगर भाजपा की बात की जाए तो लगातार जिन मुद्दों को घेरते, सत्ता पक्ष को घेरते आ रही है, निश्चित तौर पे इससे भी खासा प्रभाव पड़ने वाला है। क्योंकि बेरोजगारी दर की अगर बात की जाए तो हर एक युवा वर्ग जो सत्ता कायम कांग्रेस है या सत्ता में बैठे हो उनसे का, खासा नाराज भी दिखाई दे रही। इसके अलावा हर एक मुद्दा अगर बात की जाए, कई ऐसे कर्मचारी वर्ग है जो नाराज भी हैं, अधिकारी वर्ग है जो नाराज है, या फिर बात की जाए इन मुद्दों के अलावा जो आदिवासी वर्ग की अगर बात की जाए, आदिवासी वर्ग भी खासा नाराज है। ये भानु प्रतापपुर की अगर बात की जाए जो हाल ही में उपचुनाव होने वाला है, उससे ही स्पष्ट हो पाएगा कि 2023 की जो चुनाव है क्या किस तरीके से रणनीति बनाई जा सकती है और रणनीति बना करके क्या इस बजट के अनुरूप में आदिवासी वर्ग को कितना लाभ दे पाती है या फिर किसान वर्ग को कितना लाभ दे पा रही है, या फिर बात की जाए रोजगार की, इसलिए इसके तौर पे देखा जा रहा है।
जी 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 अखिलेश, बिल्कुल बिल्कुल छत्तीसगढ़ में अगर अखिलेश देखा जाए, छत्तीसगढ़ में अगर देखा जाए तो बीजेपी लगातार एक बार सत्ता में वापसी का रुख अपनाती है, लेकिन वो कायम नहीं हो पाएगा।
जी
बहरहाल अखिलेश, आप जुड़े हमारे साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।